बाघों को देखने के लिए दुनिया भर से पर्यटक रामटेक आते हैं। जो लोग बाघों को देखने आते हैं वे अंभोरा में नाव यात्रा का आनंद ले सकते हैं। इसी के लिए अंभोरा में जल विद्युत परियोजना बनाने का इरादा है। उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने कहा कि केंद्र और राज्य सरकारों के माध्यम से अंभोरा में भूमिपुत्रों के लिए पूरक पर्यावरणीय विकास और रोजगार होगा। उन्होंने यह भी कहा कि यह इसके लिए राजू पारवे को दिल्ली लाना चाहते हैं।
शनिवार को कुही तालुका के मांढल में महायुति और शिवसेना उम्मीदवार राजू पारवे प्रचार सभा में अध्यक्षीय भाषण दे रहे थे। इस अवसर पर शिवसेना की वरिष्ठ नेता एवं विधान परिषद की उपाध्यक्ष नीलम गोरे, पूर्व मंत्री डॉक्टर दीपक सावंत, महायुति उम्मीदवार राजू पारवे, सांसद कृपाल तुमाने, वरिष्ठ भाजपा नेता पूर्व सांसद विकास महात्मे, अरविंद गजभिये, शिवसेना जिला अध्यक्ष संदीप इटकेलवार सहित उमरेड की Shiv Sena, Bhajpa, Rashtrawadi Congress, People's Republican Party, Republican Party of India, Bahujan Republican Ekta Manch, RAS और महायुति के वरिष्ठ पदाधिकारी एवं कार्यकर्ता बड़ी संख्या में उपस्थित थे। गोसेखुर्द परियोजना के बारे में बात करते हुए देवेंद्र फडणवीस ने कहा कि 25 वर्षों से गोसेखुर्द पुनर्वास के मुद्दे को महागठबंधन सरकार ने हमेशा प्राथमिकता के रूप में लिया है। पुनर्वास के तहत अधिग्रहित जमीनें 25 साल पहले दी गई। अब पीड़ितों के परिजनों की संख्या बढ़ने के कारण महायुति सरकार उनके बारे में सोच रही है। राजू पारवे ने इस मुद्दे पर अनुवर्ती कार्रवाई की है। उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने इस मौके पर यह भी कहा कि सरकार गोसेखुर्द निवासियों को न्याय दिलाने के लिए पुरानी फाइलों को खोलने और नए मुद्दों को सुलझाने की कोशिश कर रही है। लोगों को मोदी जी पर, उनके द्वारा किए गए विकास कार्यों पर, विकसित भारत के उनके संकल्प पर भरोसा है। पिछले 10 सालों से लोगों को रेलवे, राजमार्ग, सिंचाई सुविधाएं, अमूलचूल परिवर्तन का सामना करना पड़ रहा है। लोकसभा चुनाव 2024 भारत को मजबूत करने का चुनाव है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ट्रेन महागठबंधन का इंजन है, जिसे विकास की गति से ऊर्जा मिली है। इसलिए देश का हर नागरिक नरेंद्र मोदी को देश का अगला नेता देखना चाहता है। शिवसेना नेता नीलम गोरे ने कहा कि 15 साल पहले मैं जब चुनाव प्रचार के लिए रामटेक आई थी, तब इस क्षेत्र विकास से कोसों दूर था। शिवसेना सांसद कृपाल तुमाने ने 10 साल में जो विकासोन्मुख काम किया है और आज जो तस्वीर बदल गई है, चाहे वह रामटेक मंदिर का विकास हो या पानी का, वही केंद्र और राज्य सरकार ने आज नागरिकों की बुनियादी समस्याओं को दूर करने का काम किया है। पिछले 10 वर्षों में केंद्र में नरेंद्र मोदी सरकार और राज्य में मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे, उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस और उप मुख्यमंत्री अजित पवार की सरकार ने जो कार्य किया है वह आज लोगों को अच्छी तरह से पता है। शिवसेना के वरिष्ठ नेता एवं विधान परिषद के उपाध्यक्ष नीलम गोरे ने विश्वास जताया कि 4 जून को उमरेड विधानसभा क्षेत्र से धनुष्य बाण ही रिकॉर्ड वोट से जीतेगा। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।